Hello everyone, welcome back to our channel. Aj ki es video में हम simple suit kurti की cutting करना सीखेंगे Step by Step. तो आज इस वीडियो में आपको फुल डिटेल मिलने वाली है कि kurti cutting step by step कैसे करते हैं। तो चलिए इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने ये कॉटन का फैब्रिक लिया है। जैसा कि हमने ये समर स्पेशल भी कुर्ती होने वाली है तो इसलिए हमने ये कॉटन का फैब्रिक लिया है। तो इस फैब्रिक को हमने यहाँ पे सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है, तो इसमें हमने kurti cutting करना सीखेंगे। तो चलिए फैब्रिक को हम खोल कर इसे फोर फोल्ड में रखेंगे। तो यहाँ से देखिए फैब्रिक को हम इस तरह से ओपन करेंगे और यहाँ से हमने इसे डबल फोल्ड में रखा है। अब हम इसे फोर फोल्ड में कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड में कर लिया है। तो फैब्रिक को फोर फोल्ड में करने के बाद यहाँ पे देखिए हम फैब्रिक को यहाँ पे सीधा करेंगे तो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके इसको कट कर लेंगे ताकि जो आपकी अनइक्वल फैब्रिक है वो इक्वल हो जाएगी। तो इस तरह से हमने कटिंग कर लेनी है स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए ये कुर्ती की ओपन साइड है और ये कुर्ती की फोल्डेड साइड यानी बंद वाली भाग इस साइड है हमारी साइड, और ओपन वाली भाग इस साइड है। तो अब देखिए अब चलिए हम कुर्ती की लेंथ लेंगे। तो कुर्ती को हमने कितनी लंबाई में रखनी है, यानी कुर्ती की रेडी लेंथ हमें क्या चाहिए उसकी हम लेंथ लेंगे। तो कुर्ती की लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आपको कम या ज़्यादा जैसा भी रखनी हो, जितनी भी आपको लेंथ रखनी हो। तो यहाँ पे हम कुर्ती की लेंथ लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से इंची टेप को रखते हुए हमने कुर्ती की लेंथ लेनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने कुर्ती की रेडी लेंथ हमने 42 इंच पे रेडी करनी है, यानी जो मैं कुर्ती बनाऊंगी वो 42 इंच की लेंथ इसकी रखूंगी। और यहाँ पे 1.5 इंच यानी डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे, जो कि हाफ इंच हम शोल्डर को जब ज्वाइन करेंगे वहाँ हाफ इंच हमारी मार्जिन की जरूरत पड़ेगी और एक इंच हमारी फोल्डिंग के लिए जो नीचे बॉटम में फोल्ड करेंगे। तो जो भी आपकी कुर्ती की लेंथ लेनी है आप लेंथ लेकर डेढ़ से दो इंच मार्जिन एक्स्ट्रा ले लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने मार्जिन ले लिया है। ओके, अब देखिए अब यहाँ पे हमारी ये कुर्ती की लेंथ हमने रख लिया है। जितनी भी लेंथ रखनी है उससे डेढ़ से दो इंच आपको मार्जिन ऐड कर लेनी है। और अब देखिए यहाँ पे कुर्ती के जो हम कटिंग करेंगे तो इसकी विड्थ कितना लेंगे, तो फैब्रिक हमारी फोर फोल्ड में है। तो जितनी भी उसकी साइज बना रहे हैं आप कुर्ती की, तो उसकी फोर पार्ट, यानी मान लीजिए हम थर्टी सिक्स इंच की कुर्ती बना रहे हैं तो उसकी हम फोर पार्ट करेंगे तो नाइन इंच होगी। प्लस यहाँ से दो से ढाई इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन में ऐड करनी होती है तो वो ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ग्यारह साढ़े ग्यारह इंच पे हमने इसकी रख लिया है, यानी कि फोर पार्ट और दो से ढाई इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर इसकी विड्थ ले लेनी है क्योंकि फैब्रिक फोर फोल्ड में। और यहाँ से आप शोल्डर की मार्किंग करेंगे तो शोल्डर हम सिक्स इंच पे मार्क करेंगे। शोल्डर हम सिक्स इंच पे क्यों मार्क करेंगे, देखिए अगर आप कुर्ती थर्टी फोर से थर्टी फोर, थर्टी सिक्स या थर्टी एट इंच की बनाएंगे आप तो शोल्डर सिक्स इंच पे आपकी रखनी होगी। और फोर्टी या फोर्टी प्लस बनाएंगे तो आपको शोल्डर सेवन इंच पे रखनी है। और यहाँ से आर्म होल को भी हमने सिक्स इंच पे मार्क करनी है।
तो यहाँ से हमने शोल्डर को सिक्स इंच पे मार्क किया है और आर्म होल को भी हमने सिक्स इंच पे रखा है, क्योंकि मैं थर्टी सिक्स इंच की कुर्ती बना रही हूँ। अगर आप फोर्टी या फोर्टी प्लस बनाएंगे तो आपको शोल्डर सेवन इंच रखनी होगी, आर्म होल को भी आपको सेवन इंच पे रखनी होगी। तो ये मैं थर्टी सिक्स इंच की कुर्ती बना रही हूँ, तो मैं यहाँ सिक्स इंच पे यहाँ पे इसकी आर्म होल और शोल्डर रखी हूँ। या थर्टी एट की भी बनाएंगे तो आपको शोल्डर सिक्स इंच पे रखनी होगी। तो यहाँ से देखिए हमने शोल्डर को लेते हुए यहाँ पे लाइन को इस तरह से स्ट्रेट कर लिया है दोनों साइड में। तो इस तरह से हमने शोल्डर और आर्म होल की मार्किंग कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए, अब अपनी कमर की मार्किंग जो करेंगे तो वो हम कहाँ से करेंगे, तो यहाँ पे देखिए इंची टेप को इस तरह से शोल्डर के पास में रखेंगे और यहाँ से मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हमने ये पे यहाँ कमर के लिए मार्क करनी है, तो कमर की मार्किंग हम जहाँ से करेंगे वहाँ पर मार्क लगा लेंगे। तो चौदह इंच पे हम कमर की मार्किंग करेंगे, तो यहाँ पे हम चौदह इंच पे एक टिक लगा लेंगे। और अब यहीं पे हमने इंची टेप को फिर से नीचे रखते हुए यहाँ पे अपने हिप की मार्किंग करेंगे। तो हिप यानी जहाँ से हमारे सूट की स्लिट बनेगी, जहाँ से कट रहेगी, तो ट्वेंटी वन इंच पे यानी कि इक्कीस इंच पे हम मार्क लगा लेंगे, जहाँ से अपनी हिप की मार्किंग करेंगे। और यहाँ से दोनों ही लाइन को हम स्ट्रेट कर लेंगे। ये कमर वाली लाइन है और ये हमारी हिप की लाइन है, जहाँ से हमारी कुर्ती ओपन रहेगी, यानी कि है हम स्ट्रेट कुर्ती बना रहे हैं। तो इस तरह से हिप की मार्किंग आपको लगानी होगी। तो यहाँ पे हमारी मार्किंग हो गई है। अब इसकी हम बस्ट की मार्किंग करेंगे, यानी कि जो भी साइज हम बना रहे हैं कुर्ती की वो लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बस्ट यहाँ पे थर्टी सिक्स इंच है, यानी कि हम थर्टी सिक्स इंच की कुर्ती बना रहे हैं तो उसकी हम फोर्थ पार्ट करेंगे। अब कोई भी साइज की कुर्ती बनाएंगे तो आपको ऐसे ही मार्किंग करनी है और उसकी फोर्थ पार्ट लेनी है। तो बस्ट थर्टी सिक्स इंच है तो उसकी फोर्थ पार्ट लेंगे तो नाइन इंच होगी, यानी कि इसे हम फोर्थ से डिवाइड कर लेंगे तो नाइन इंच होगी, प्लस डेढ़ से दो इंच यहाँ पे हमने मार्जिन ऐड कर लेनी है। आप जिस भी साइज की कुर्ती बनाएंगे बस आपको फोर्थ पार्ट लेनी होगी चेस्ट में। तो यहाँ पे बस्ट के फोर्थ पार्ट करने के बाद हम यहाँ पे कमर की मार्किंग करेंगे। जो हमने चौदह इंच पे निशान लगाया है वहाँ पे हम कमर की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ की कमर हमारी थर्टी टू इंच है तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे, एट इंच होगी तो एट इंच में मार्क करेंगे, प्लस डेढ़ से दो इंच हमने मार्जिन ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पे हमने मार्जिन ऐड कर लिया है। अपने हिप की मार्किंग करेंगे तो हिप को भी आपको ऐसे ही फोर्थ पार्ट लेकर मार्किंग करनी है। तो यहाँ पे देखिए हिप थर्टी एट इंच है तो इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन पॉइंट फाइव इंच होगी, यानी कि साढ़े नौ इंच होगी। और यहाँ पे भी हमने मार्जिन के लिए ऐड कर लेनी है, तो दो इंच हम यहाँ भी मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने मार्किंग कर लेनी है। तो और मार्किंग करने के बाद तीनों ही लाइन को हमने इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। तो कोई भी साइज आप बनाएंगे आपको कटिंग यही बिल्कुल ऐसे ही करनी है, यानी कि फार्मूला यही रहेगी। आपको शोल्डर की मार्किंग करने के बाद बस्ट और कमर और वेस्ट की फोर पार्ट लेनी है।
तो 34, 36 या 38 इंच की कुर्ती बनाएंगे तो आपको शोल्डर 6 इंच आर्म होल को 6 इंच पे रखनी है। 40, 40 प्लस बनाएंगे तो आपको 7 इंच पे रखनी होगी और उसे कम बनाएंगे तो आपको 5.5 इंच रखनी होगी, यानी 32 इंच की कुर्ती बनाएंगे तो 5.5 इंच। अब यहाँ से अपनी आर्म होल में शेप देंगे तो इस जो लाइन हमने स्ट्रेट किया है 6 इंच का उससे हाफ कर लेंगे और यहाँ से हमने 1 इंच में मार्क करेंगे और इस तरह से मिलाते हुए हम आर्म होल में शेप दे देंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे हमने आर्म होल में शेप दे देनी है। तो इस तरह से हमने बैक आर्म होल में शेप दिया है, तो हमने शेप दे दिया है। अब यहीं से देखिए हमने हाफ इंच अंदर से करते हुए अपनी फ्रंट आर्म होल के लिए शेप दे देनी है। तो ये फ्रंट आर्म होल में हमने शेप इसलिए देते हैं क्योंकि हमारी फ्रंट में जो गहराई होती है तो यहाँ पे गहराई देनी ज़रूरी होती है, क्योंकि जब हम स्लीव को ज्वाइंट करेंगे तो यहाँ पे इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है। तो बस आपको आर्म होल में शेप दे के हाफ इंच अंदर से शेप दे देनी है फ्रंट के लिए। तो इस तरह से इतना मार्किंग करने के बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे हमारी जो फिटिंग वाली लाइन हमने जो मार्क किया है उसको हम स्ट्रेट कर लेंगे बॉटम तक। तो यहाँ से देखिए इस तरह से स्केल से इसे हम स्ट्रेट कर लेंगे और यहाँ जो मार्जिन वाली लाइन है उसे भी हम इस तरह से बॉटम तक स्ट्रेट कर लेंगे। तो यहाँ से हमने देखिए इस तरह से बस लाइन को स्ट्रेट करनी है। तो यहाँ पे हमने बॉटम तक स्ट्रेट कर लिया है, जो कि हमारी यहाँ पे स्लिट बनेगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने मार्किंग कर लिया है। तो बस हमें इतना ही कुर्ती मार्किंग करनी है। बस्ट की 4 पार्ट लेनी है और मार्जिन आपको दो डेढ़ से 2 इंच मार्जिन ऐड कर लेनी है यहाँ पे। और बस्ट की मार्किंग करने के बाद आपको बस यहाँ कमर की मार्किंग करनी है। तो बस्ट की मार्किंग करने के बाद कमर की मार्किंग हमने किया है और मार्जिन लिया है 2 इंच और कमर के बाद हमने हिप की मार्किंग कर लिया है। तो बस कुर्ती में आपको इतना ही करनी है और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो चलिए इसकी कटिंग हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने यहाँ से कटिंग करना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे जो बैक आर्म होल में हमने पहले शेप दिया उसकी कटिंग करेंगे। तो बिल्कुल इस तरह से हमने मार्किंग पे कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने इस तरह से इसकी कटिंग कर लिया है। और अब देखिए अब यहाँ पे हमारी जो यहाँ पे जो हमने स्लिट के लिए मार्किंग किया है तो यहाँ पे देखिए पहले जो हमारी लेंथ में एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमें कटिंग नहीं करनी, बस जो हमारी फैब्रिक फोल्डेड है उसे हम ओपन कर लेंगे, यानी कट कर लेंगे, क्योंकि ये हमारी फोल्ड हो जाएगी।
जब हम स्लिट बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कटिंग नहीं करनी है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने इसकी भी कटिंग कर लिया है। तो इस तरह से हमारी ये kurti की cutting हो गई है। तो इसमें से अब हम बैक पार्ट को अलग करेंगे और नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे, क्योंकि नेक अगर आपको डीप और फ्रंट एक चाहिए तो एक साथ आप कटिंग कर सकते हैं एक साइज में। अगर आपको बैक नेक डीप और या फ्रंट में शॉर्ट चाहिए तो अलग-अलग कटिंग करनी होती है। तो यहाँ पे देखिए जो हमने फ्रंट में हाफ इंच की गहराई लगाया था शोल्डर में, यानी कि आर्म होल में, आर्म होल में हाफ इंच जो मैंने गहराई दिया था उसकी हम कटिंग कर लेंगे फ्रंट में। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर लिया है। तो नेक की कटिंग हम एक साथ, अगर आपको एक ही साइज में नेक की रखनी है तो आप कटिंग साथ में कर सकते हैं, नहीं तो अलग-अलग करेंगे। तो यहाँ पे हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए स्लीव के लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रख लिया है और जो भी आपको लेंथ लेनी है आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और ये हमारी ओपन साइड है और ये हमारी फोल्डेड साइड है। तो यहाँ से देखिए ओपन साइड की ओर से हमने तीन इंच में मार्क करनी है और यहाँ से देखिए तीन इंच में मार्क कर लिया है ओपन साइड की ओर से, और यहाँ फोल्डेड साइड की ओर से इंची टेप को स्ट्रेट रखते हुए ढाई इंच पे मार्क करेंगे। और ढाई इंच मार्क करने के बाद अब देखिए जो हमारी स्लीव की फैब्रिक है उसकी विड्थ हमने नौ इंच पे रखा है, यहाँ आठ इंच पे हमारी ये फिटिंग आएगी और यहाँ पे हमने एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखा है और लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और ये दोनों पॉइंट को मिलाते हुए अपने स्लीव में हम शेप देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने स्लीव में शेप दे देनी है दोनों पॉइंट को मिलाते हुए। तो यहाँ पे हमने शेप दे दिया है और यहाँ से हम इस तरह से इंची स्केल को इस तरह से तिरछा रखते हुए ड्रॉ कर लेंगे लाइन को, और यहाँ फिटिंग वाले जो हमने एक इंच पे लिया है उसका भी लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से हमने मार्किंग कर लिया है और हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके टाइम टू टाइम। तो यहाँ पर देखिए हमने स्लीव की भी कटिंग कर लिया है। अब हम इसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये बंद है तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो देखिए स्लीव की कटिंग हमने कर लिया है। तो स्लीव की लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सक-, रख सकते हैं जितने भी आपको चाहिए, कम या ज़्यादा। अब हमने इस तरह से स्लीव को ओपन करके रखा है और यहाँ से जो फ्रंट की साइड में उसे हम हाफ इंच में गहराई देंगे, जैसे कि हमने शोल्डर में दिया था। तो फ्रंट की साइड से हमने हाफ इंच की स्लीव में भी गहराई देनी होती है, जिससे इसकी फिटिंग काफ़ी अच्छी आती है स्लीव की। तो यहाँ पे देखिए हमने इसकी फ्रंट में हाफ इंच की गहराई कट कर लेंगे स्लीव में भी। तो यहाँ से हमारी कटिंग हो गई। आप एक साथ भी कट कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ समझाने के लिए दोनों को अलग-अलग करके कट की हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमने गहराई को भी कट कर लिया। इस तरह से हमारी स्लीव की भी कटिंग हो गई है। तो इस तरह से आप kurti cutting बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। आपको कोई भी साइज़ की आप kurti बनाएंगे तो आपको फार्मूला यही रहेगी। बस आपको यहाँ पे शोल्डर आर्म होल की मार्किंग करनी है और बस्ट की, कमर की, हिप की फोर पार्ट करके मार्किंग कर लेनी है। तो इस तरह से kurti cutting बहुत ही आसानी से आप कर लेंगे।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ में इसकी स्टिचिंग के साथ में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी स्टिचिंग करना सीखेंगे। और यहाँ पे देखिए नेक में, नेक की कटिंग हम नेक में डिजाइन कैसे बनाते हैं अपनी कुर्ती में। तो अपनी प्लेन कुर्ती में यानी कि सिंपल कुर्ती में हम नेक की डिजाइन कैसे करते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।